दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Samsung Galaxy A53 5G को unlock करने का तरीका, यानी कि डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock और Password Lockremove करने का सबसे इजी और बिल्कुल लेटेस्ट तरीका। तो दोस्तों, अगर आप भी Samsung Galaxy A53 5G use कर रहे हैं और आपकी डिवाइस पे किसी भी टाइप का lock लगा हुआ है, जैसे कि Pattern Lock, पिन lock या Password Lock, किसी भी टाइप का lock अगर आपके Samsung Galaxy A53 5G में लगा हुआ है और आप डिवाइस को unlock करना चाहते हैं, तो मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बहुत आसानी से घर बैठे-बैठे आप अपने Samsung Galaxy A53 5G को unlock कर पाएंगे। डिवाइस का Pattern Lock, पिन lock या Password Lock बिल्कुल फ्री में रिमूव कर पाएंगे। तो यहाँ दोस्तों आपने देखा डिवाइस हमारी पूरी तरह से Pattern Lock है। अब दोस्तों इस डिवाइस को unlock करने से पहले हम आ जाते हैं डिवाइस के राइट साइड में। डिवाइस के राइट साइड में आएंगे दोस्तों तो यहाँ आपको तीन बटन्स देखने को मिलेगी। सबसे ऊपर की तरफ देखिए वॉल्यूम अप, उसके बाद वॉल्यूम डाउन और बिल्कुल नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको पावर unlock बटन देखने को मिलती है। ओके, अब एक चीज़ ध्यान दें दोस्तों, अगर आपके पास samsung की कोई भी लेटेस्ट डिवाइस है और आपकी डिवाइस पैटर्न, पिन या Password Lock है, तो इस कंडीशन में आप डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाते हैं। मैं प्रैक्टिकली दिखा देता हूं। यहां मैं ऊपर से स्लाइड करूंगा, यहां से मैं डिवाइस को पावर ऑफ करके आपको दिखाता हूं, आप डिवाइस को पावर ऑफ नहीं कर पाएंगे। ये देखिए यहाँ पे मैसेज आ गया और इस मैसेज का मतलब यह है दोस्तों कि आप पहले पैटर्न ड्रॉ करिए, उसके बाद आप डिवाइस को पावर ऑफ कर पाएंगे। आप देख सकते हैं आपको पैटर्न ड्रॉ करना होगा, उसके बाद आप डिवाइस को पावर ऑफ कर पाएंगे। ओके, तो कैसे डिवाइस को unlock करें, कैसे इसका पैटर्न, पिन और Password Lock break करें, मेरी इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए। यकीन मानिए दोस्तों, बिल्कुल फ्री में घर बैठे-बैठे आप अपने Samsung Galaxy A53 को unlock कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं perfectmobilesolution। तो एक चीज ध्यान दें दोस्तों, अगर आपके पास samsung की कोई भी लेटेस्ट डिवाइस है और आपकी डिवाइस पैटर्न, पिन या Password Lock है और आप डिवाइस को unlock करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा दोस्तों, आपको अपने डिवाइस को किसी लैपटॉप या पीसी का यूज करके सिंपल यूएसबी केबल से कनेक्ट करना होगा। अगर आप डिवाइस को किसी लैपटॉप या पीसी का यूज करके यूएसबी केबल से कनेक्ट नहीं करेंगे तो आपकी डिवाइस किसी भी कंडीशन में Recovery Mode पर एक्टिव नहीं होगी। ओके, तो ये चीज ध्यान दें, ये सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है इस वीडियो का। तो मैं सिंपली करता क्या हूं, डिवाइस को ये देखिए मैंने यूएसबी केबल से कनेक्ट कर दिया। ओके, अब दोस्तों कनेक्ट करने के बाद इस डिवाइस को unlock करने का जो मेथड है, सबसे पहले वो मेथड इस वीडियो में मैं आपसे शेयर कर देता हूं, उसके बाद ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाऊंगा। ठीक है, तो अब ध्यान से सुनिए आपको करना क्या है। आपको सिंपली करना ये होगा दोस्तों कि ये जो वॉल्यूम डाउन वाली बटन देख रहे हैं और पावर unlock बटन, ठीक है, आपको करना क्या है, वॉल्यूम डाउन और पावर unlock बटन, इन दोनों बटन को आपको एक साथ प्रेस करके रखना है 10 सेकंड के लिए। ओके, 10 सेकंड के बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस पूरी तरह से पावर ऑफ हो जाएगी। ओके, ध्यान रहे, जैसे ही आपकी डिवाइस पावर ऑफ होगी, आप तुरंत वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन से अपनी फिंगर तुरंत हटाएंगे और बिल्कुल तुरंत वॉल्यूम अप और पावर बटन, इन दोनों बटन को आप कंटिन्यू प्रेस करके रखेंगे 10 सेकेंड के लिए। ओके, तो आप देखेंगे आपकी device Samsung Galaxy A53 5G पूरी तरह से Recovery Mode पर एक्टिव हो जाएगी। ओके, तो मुझे उम्मीद है मेथड आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। अभी भी देख सकते हैं डिवाइस हमारी पूरी तरह से Pattern Lock है। अब चलिए ये चीज मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूं, तो ध्यान से देखिएगा। जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले आपको करना क्या है, वॉल्यूम डाउन और पावर बटन, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखना है 10 सेकेंड के लिए। तो ध्यान से देखिएगा, ये रहा वॉल्यूम डाउन और ये रहा पावर बटन। मैं क्या करूंगा, इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करके रखूंगा 10 सेकेंड के लिए। अभी देखिएगा डिवाइस हमारी पावर ऑफ होगी। जैसे ही पावर ऑफ होगी, इन दोनों बटन से मैं अपनी फिंगर हटा लूंगा। ये देखिए पावर ऑफ हुई और उसके बाद वॉल्यूम अप और पावर बटन को मैं कंटिन्यू प्रेस करके रखूंगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, वॉल्यूम अप और पावर बटन को मैंने प्रेस करके रखा हुआ है। और अब देखिएगा, ये देखिए फाइनली हमारी डिवाइस टोटली Recovery Mode पर एक्टिव हो गई। ठीक है, आप देख सकते हैं दोस्तों, जो स्टेप्स मैंने आपको बताया बिल्कुल same to same steps follow किया और फाइनली हमारी device Samsung Galaxy A53 5G पूरी तरह से Recovery Mode पर एक्टिव हो गई। ऊपर की तरफ अगर ध्यान देंगे तो छोटा सा लिखा है एंड्रॉयड रिकवरी येलो कलर का और नीचे की तरफ रिकवरी के सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। ओके, और अब दोस्तों, अब ये जो यूएसबी केबल है आप सिंपल यहां से इसे डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो एक चीज ध्यान दें दोस्तों, अगर आपको डिवाइस को Recovery Mode पर एक्टिव करना है ना, तो आपको डिवाइस को किसी लैपटॉप या पीसी का यूज करके सिंपल यूएसबी केबल से कनेक्ट करना होगा, अदरवाइज आपकी डिवाइस Recovery Mode पर एक्टिव नहीं होगी। ओके, तो डिवाइस हमारी Recovery Mode पर एक्टिव हो गई। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। आपको डिवाइस को unlock करना है, इसका पैटर्न, पिन और Password lock break करना है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है दोस्तों, वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट का। तो आपको सिंपली जाना है वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे। बहुत आसान है। इसके लिए आप सिंपल वॉल्यूम डाउन वाली बटन को कंटिन्यू प्रेस करिए और प्रेस करते करते आप चले आएंगे वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे। ये देखिए दोस्तों, हम आ चुके हैं वाइप डेटा फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना होगा। तो ओके करने के लिए मैं आपको बता दूं, आपको सिंपल पावर बटन को प्रेस करना होगा। तो चलिए मैं पावर बटन को यहाँ एक बार प्रेस करता हूं। अब ये देखिए दोस्तों, जैसे ही मैंने पावर बटन को प्रेस किया तो यहाँ पे दो न्यू ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, ऊपर की तरफ कैंसिल और नीचे की तरफ फैक्ट्री डेटा रीसेट। अब ये आपको करना क्या है, लास्ट वाले ऑप्शन पे जाना है, यानी कि फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। तो बहुत आसान है, आप सिंपल यहाँ वॉल्यूम डाउन वाली बटन को एक बार प्रेस करिए और आप चले आएंगे फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। ये देखिए हम आ चुके हैं फैक्ट्री डेटा रीसेट वाले ऑप्शन पे। अब यहाँ पे आने के बाद आपको ओके करना होगा। तो ओके करने के लिए मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपको पावर बटन को प्रेस करना होगा, लेकिन एक मिनट रुक जाइए।
दोस्तों फैक्ट्री डेटा रीसेट पे आने के बाद ओके करने के लिए आप जैसे ही पावर बटन को प्रेस करेंगे, आप देखेंगे दोस्तों नीचे की तरफ प्रोसेस होगा और कुछ ही सेकंड में आपकी डिवाइस unlock भी हो जाएगी। लेकिन एक चीज़ ध्यान दें, अगर आपने यहाँ डिवाइस में कोई भी इंपॉर्टेंट डेटा रखा हुआ है, जैसे कि म्यूजिक, कॉन्टैक्ट, इमेज, वीडियोस या कोई भी अदर यूजर डेटा, तो वो सारा का सारा डेटा यहाँ से डिलीट हो जाएगा। डेटा बचाने का कोई ऑप्शन भी नहीं है। अगर ऐसा कोई भी ऑप्शन होता तो इस वीडियो में मैं आपसे जरूर शेयर करता। ओके, तो चूंकि दोस्तों हमें डिवाइस को unlock करना है, इसका पैटर्न, पिन और Password lock break करना है, इसलिए फैक्ट्री डेटा रीसेट पे हमें ओके करना होगा, यानी कि पावर बटन को प्रेस करना होगा। तो चलिए मैं पावर बटन को एक बार प्रेस करता हूं। अब ये देखिए, यहां देखिए प्रोसेस होने लगा, कुछ ही सेकंड लगा दोस्तों, और फाइनली यहाँ पे देखिए छोटा सा लिख के आ गया डेटा वाइप कंप्लीट। ये देखिए डेटा वाइप कंप्लीट लिख कर आ गया। ओके, तो डेटा वाइप कंप्लीट का मैसेज आ गया, इसका मतलब डिवाइस हमारी पूरी तरह से unlock हो चुकी है। तो अब आपको करना क्या है, अब आपको डिवाइस को रिबूट करना है। सबसे पहला ऑप्शन देखिए रिबूट सिस्टम नाउ का है। तो डिवाइस को रिबूट करने के लिए आप सिंपल यहाँ पावर बटन को एक बार प्रेस करेंगे। तो चलिए मैं पावर बटन को यहाँ एक बार प्रेस करता हूँ। जैसे ही पावर बटन को आप प्रेस करेंगे दोस्तों, आप देखेंगे आपकी device Samsung Galaxy A53 5G यहाँ पे रिबूट हो जाएगी। आपने देखा डिवाइस हमारी रिबूट हो गई। ओके, और अब आप वेट करिए डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, चालू होने के लिए। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आपकी device Samsung Galaxy A53 5G reboot होकर पूरी तरह से एक्टिव होगी तो आप देखिएगा आपके डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं करेगा और आपकी डिवाइस पूरी तरह से unlock हो जाएगी। एक चीज़ ध्यान दें, ये जो मेथड है इस मेथड को बोलते हैं Hard Reset. और जब भी आप डिवाइस को Hard Reset करके unlock करते हैं तो डिवाइस एक्टिव होने में मैक्सिमम एक मिनट लगता है। उसके बाद आप देखेंगे आपकी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ दोस्तों आप मुझे सपोर्ट करिए, क्योंकि मुझे आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोज़ की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। और यहाँ पे देखिए प्रोसेस होने लगा और अब कुछ ही सेकंड में हमारी डिवाइस पूरी तरह से एक्टिव हो जाएगी। और ये लीजिए दोस्तों, फाइनली डिवाइस हमारी रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। ओके, अब देख सकते हैं दोस्तों डिस्प्ले पे पहले की तरह किसी भी टाइप का lock शो नहीं कर रहा है। पहले डिवाइस हमारी Pattern Lock थी, लेकिन अब देखिए किसी भी टाइप का lock शो नहीं कर रहा है। ओके, तो चलिए मैं कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके आपको दिखा देता हूं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको स्टार्ट पे क्लिक करना होगा। यहाँ देखिए एग्री टू ऑल है, ये बॉक्स है, तो आप सिंपल इस बॉक्स को चेक करें। उसके बाद नीचे से एग्री पे क्लिक करें। ओके, यहाँ से मोर पे क्लिक करें, मोर पे क्लिक करें, वंस अगेन एग्री पे क्लिक करें। ओके, यहाँ देखिए चूज ए वाईफाई नेटवर्क वाले ऑप्शन पे हम आ चुके हैं। नीचे की तरफ स्किप का ऑप्शन है, तो आप सिंपल स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करें। कुछ सेकंड वेट करें यहाँ पे।
ओके, उसके बाद यहाँ नीचे से आप डोंट कॉपी कर दें। यहाँ से आपको सिंपल नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ से आप मोर पे क्लिक करें, एक्सेप्ट करें। ओके, ये देखिए प्रोटेक्ट योर फोन का ऑप्शन आ गया। तो यहाँ से आप चाहें तो फिर से अपने डिवाइस में पैटर्न, पिन, Password, फेस या फिंगर lock अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल के लिए इस ऑप्शन को मैं स्किप करूंगा, मैं सिंपल स्किप पे क्लिक करूंगा। यहाँ से स्किप एनीवे। ओके, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ से आप स्किप पे क्लिक करिए, वंस अगेन स्किप पे क्लिक करिए और ये देखिए यू आर ऑल सेटअप। आप सिंपल यहाँ फिनिश पे क्लिक करें। ओके, ये एरो है तो आपको एरो को ऐसे ऊपर स्लाइड करना है, उसके बाद ओके करना है और लास्ट में एग्री मिलता है, आप एग्री पे क्लिक कर दें। और ये देखिए दोस्तों, कंप्लीट एंड्रॉयड सेटअप करके मैंने आपको दिखा दिया। फाइनली हमारी डिवाइस samsunggalaxya535g ये पूरी तरह से unlock हो चुकी है। डिवाइस का पैटर्न, पिन या Password lock पूरी तरह से डीएक्टिवेट हो चुका है। डिवाइस हमारी पूरी तरह से unlock हो चुकी है। तो दोस्तों ये पूरा फुल प्रोसेस था samsunggalaxya535g को unlock करने का, यानी कि डिवाइस का पैटर्न, पिन और Password lockremove करने का। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये ट्रिक आपको कैसा लगा, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो के लास्ट में एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो अगर अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है तो प्लीज दोस्तों इस वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए और ऐसे ही शानदार इंटरेस्टिंग वीडियोस की कंटिन्यू नोटिफिकेशन पाने के लिए जल्दी से आप हमारा YouTube Channel सब्सक्राइब कर लें, बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करें। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much.